नमस्ते मैं हूँ संजय देख्षित और आप देख रहे हैं दीजय पूर टैलोक्स बड़ी रेल दुरगटना बाला सोर में और अब हो गई है CBI Inquiry की घोशनग अब CBI की Inquiry क्यों हुई है मैं उसको अभी आपको थोड़ा साथ विस्तार में कारण पूरा बताता हूँ और विस्तार में कारण आप जानेंगे तो आप पता चलेगा कि निश्चित रूप से CBI Inquiry आवश्यक है क्योंकि जिस प्रकार से दुरगटना हुई है वो साफ साफ एक बात बिलकुल बता देती है कि ये दुरगटना जो है वो किसी मानव द्वारा छेड़ चाड़ के कारण ही हो सकती है ऐसा क्यों है क्योंकि जो वो पूरा electronic signal system है वो foolproof है वो fail safe है यदि कोई भी तकनीकी गलती है उसमें हो जाती है कहीं भी उसके किसी भी पार्ट में मान लीजे कहीं कहीं electric current नहीं पहुँच रहा है या कहीं कोई और उनके जो moving parts हैं उसमें कोई failure हो जाती है कुछ भी हो जाता है तो वो इस तरह से designed है कि जरा से भी कोई इसमें failure हुई कुछ भी हुआ तो पूरा का पूरा system जो है वो लाल हो जाएगा red signal हो जाएंगे सब जगए और सारा movement वो रोक देगा किसी भी तरह से वो आगे नहीं बढ़ने देगा और जो यह पता चला है कि जो engine का driver था उसने मरने से पहले बयान दे दिया था कि उसको signal green मिला था पैनल पर भी signal green मिला था लेकिन जो point था जो उस panel से operate होता है वो point जो था वो loop line पे set था जो की green signal के साथ में mail नहीं खाता है क्योंकि यदि green signal होगा तो through through line पे जाना पड़ेगा mail line पे train को जाना था चली गई वो loop line पे इतना तो अब इस पश्ट हो चुका है अब इसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेन नहीं है अब आते हैं उस दिन की घटना पर बताया जाता है कि उस दिन जो एक level crossing थी वो level crossing का जो भूम barrier था वो अटक गया था वो भूम barrier अटक जाने के कारण और वो नीचे नहीं हो रहा था तो उस वज़े से interlocking गाड़ी को आगे बढ़ने के लिए green signal देने देना permit नहीं कर रहा था क्योंकि interlocking में जो level crossings होते हैं इस तरह के जितने भी बीच के बिंदू होते हैं उन सब में जब तक वो बंद नहीं होगा तब तक interlock उसको permit नहीं करेगा कि आगे का point वो set कर सके या signal उसका green हो सके तो यह पता चला है कि इस से पार पाने के लिए जो वहाँ पर signal operator था उसने किया है जुगाड आपको पता है कि भारत में जुगाड कर बड़ी परंपरा है और ऐसे जुगाड के चक्कर में भारत में कई सारी दुरुगटा होती रहती हैं और वो जुगाड कहा किया जाता है वहाँ पर एक होता है location box उस location box में ये सारे के सारे जो system के तार हैं वो वहाँ जाकर मिलते हैं उनको junction box location box वहाँ होते हैं उसमें ये सारे system जाकर मिलते हैं अब उसने भाई ने जो signal operator था उसने ये सुचा कि भाई अगर मान लिए यहाँ पर ये boom barrier बंद नहीं हुआ इस crossing का तो मैं इस signal तो कैसे दे पाऊंगा कॉरमंडल आने वाली है और कॉरमंडल अगर आ गई यह यह इस boom signal थी यहाँ पर तो हम temporary इंतिजाम कर लेंगे यहाँ पर हम खड़ा कर देंगे यहाँ पर कोई रसी वसी खीच देंगे कह देंगे मैं रुक जाओ ट्रेन आ रही है लेकिन हरा सिगनल देने के लिए तो फिर इसको मुझे बाइपास करना पड़ेगा तो वो जाकर क्या करता है कि लोकेशन बॉक्स में जाकर उस पूरे सिस्टम को लूप कर देता है लूप करने का मतलब यह होता है कि वो जो वो इंटरलॉकिंग है सिगनल से बूम बैरियर क उसको कर देता है लूप सिगनल हो जाता है ग्रीन लेकिन पॉइंट चेंज नहीं होता देख रहे हैं आप ये सब करने में लूप करने में ग्रीन सिगनल देने के बाद पैनल पर आ गया सिगनल ग्रीन है लाइन सेट है लेकिन ये लूप करने के चक्र में जो स्विच होता है पॉइंट जिसको बोलते हैं उसको स्विच भी बोलते है यानि जब ट्रेन आती है जब उसको दूसरी लाइन पे ले जाना होता है तो यह जो स्विच है यह मूव करता है इसकी एक टंग रेल होती है जब टंग रेल साथ में आ जाती है माल लीजे गाड़ी को लेफ्ट जाना है लूप लाइन पे तो देखिए उसके जो फ्लैंज होते हैं ट्रेन के वो अंदर की तरफ होते हैं तो अगर माल लीजे वो टंग जो है उसको लेफ्ट साइड से अलग कर दिया जाता है और राइट साइड में जोड दिया जाता है तो जो राइट साइड में जोडने से और लेफट साइड में अलग होने से जो आपका लूप लाइन की तरफ जो लाइन जा रही है ट्रेन उस पे चली जाएगी और अगर उसको सीधा जाना है तो जो फ्लैंज चू की अंदर होता है तो उसको लेफ्ट साइड में जोड देंगे और राइट साइड में गैब दे देंगे तो वो फ्लैंज जो है वो सीधा ले जाएगा ट्रेन को इसमें ड्राइवर का कोई लेना देना नहीं होता ये पूरा का पूरा काम जो है वो इस्टेशन से होता है और इस्टेशन मास्टर के निर्देशन में जो पैनल आपरेटर होते हैं वो ये सारा काम करते हैं आजकल उसके लिए एक रूट रिले रूम भी होता है अलग से यह रूट रिले रूम जो होता है यह डबल लॉक सेल लॉक्ड रहता है यानि इसकी दो चावियां होती हैं और दोनों चावियों को आपरेट किये बिना वो खुल नहीं सबता अब यहाँ पर यह आया है कि जब एक्सिज़न्ट हुआ तो पाया कि जो रिले рूम था वो खुला हुआ था और उसके पहले यहां मिटेनिंस कार हुआ था इसका मतलब यह है कि हमारे जो ग्यानी ध्यानी लोग जो है और नॉर्मल रूप में करते रहे हैं उसी जुगार के हिसाफ से इन्होंने किया है बैराल इस जुगार के चक्कर में लगबग तीन सो लोगों की जान चली गई इसी लिए यहां पर एक इतना बड़ा स्टेप लिया गया कि इसमें सीवी आई की जाच को आदेशित किया गया अब ये बात और आई है इसमें कि इस परकार के जुगार जो है वो होते रहते हैं और ये जो उपर का मैनेजमेंट है उनकी दृष्टी में भी है लेकिन इतना प्रेशर है गाड़ियों को समय से चलाने का इतना प्रेशर है गाड़ियों को ज़्यादा से ज़्यादा चलान उनके उपर कि वो ये प्रियास करते रहते हैं कि अगर छोटा मोटा कहीं सेफटी से कॉम्प्रमाइज करना भी पड़े तो ट्रेंज समय पे चलती रहे क्योंकि ट्रेंज का जो पंक्चुएलिटी है वो लगातार मॉनिटर होती रहती है अब यह देखिए कि इनके पास कितना समय रहा होगा कि पिछला जो स्ट्रेलवेश स्टेशन है वो सिर्फ पांच किलो मीटर है और वो पांच किलो मीटर से यहां तक आने में उसको मुश्किल से दो डाई मिनट इसलिए लगे होंगे क्योंकि वो ट्रेंज चल रही थी 128 किलो म मिटर प्रतिगंटा की गती से अब 128 किलो मिटर की गती से तो वो पांच किलो मिटर मुश्किल से दो डाई मिनट पर पहले यह ले चुके हैं कि लूप लाइन पे ट्रेन को और फिर अगली ट्रेन को फटा-फट लाने के लिए यह जाके वहां पे छेड़ जाल करते हैं पॉइंट मशीन से लूप करते हैं जाके जंक्षन बॉक्स में और साथ में जो रिले रूम है वहाँ पे भी कुछ अड्جस्पेंट करते हैं जाके और इस सारे कारे से होता यह है कि पॉइंट मशीन है वो डिलिंक हो जाती है और रिवर्स हो जाती है यानि वो रिवर्स हो जाती है और इसी लिए जो पहली रिपोर्ट आई थी उसमें ये आया था कि भई signal was given green signal was given and then taken off तो जब इन्होंने signal दिया और उसके बाद वो point क्योंकि उसको de-link कर दिया था वो वापस operate हो गया ये जो कारे हुआ उसमें इनके पास समय ही नहीं था कि उस गलती को ठीप कर पाते इसलिए पूरी railway board को पूरे zone को बलकि सारे zones को इस चीज की अत्यनत आवशकता है कि ये जो shortcut लेने का जो एक परचलन होता है हमारे हाँ उसको किसी भी प्रकार से उसका उपयोग ना करें क्योंकि ट्रेन डिले हो जाए बले भाई जान तो ना जाए आदमी है आदे गंटे लेट हो जाएगा गंटे पर लेट हो जाएगा घर तो पहुँच जाएगा ये है हुआ है इस पूरे हादसे में और जो तीसरी ट्रेन जा रही थी वो तीसरी ट्रेन तो लगबग निकल चुकी थी उसके जो आखरी दो डब्बे थे उसमें जब ये डिरेल होती है ट्रेन पूरी की पूरी तब वो इसके पिछला हिस्सा जो है वो टकरा जाता है ये हुआ है इसमें पूरा अब CVA जहाँ चोगी तो इसमें तकनीकी पहलो भी जावर हो जाएंगे और किसी भी तरह का या कोई क्रिमिनल इंटेंट यहां दिखाई पड़ेगा तो वो भी पता चल जाएगा और अफ़ाओं पे बिल्कुल ध्यान और खान ना दे कि जो लोग जो हैं वो इसमें और तरह तरह के अंगल्स बता रहे हैं वैसा अभी तक कुछ भी पता नहीं चला है वो सारी अफ़ाएं यफ़ाएं तो इसलिए अब रेलवे को भी और देश को भी यह ध्यान रखना पड़ेगा किसी भी प्रकार से सुरक्षा और संद्रक्षा के जो फूल प्रूफ फेल सेफ जो मेतड़्स हमें दिये हुए हैं कंप्यूटर बेस्ट इलेक्ट्रोनिक्स के माद्यम से उनके साथ ही इस तरह की मानवी च्छेड़ चार ना हो और इस प्रकार का हादसा भी भगवान न करे कभी और हो जैन वंदे मातरो